बालकों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। जैसा कि अपन ने रिवीजन सीरीज शुरू कर रखी थी, दो दिन से थोड़ा सा दिक्कत थी तो वीडियो नहीं आया। Unit second senior secondary level structural organisation animal and plant, जिसके अंदर आपको animal tissue, प्लांट टिश्यू, पुष्पक्रम, पुष्प और फल, इन पांच चीज़ों को पढ़ना है। सबसे पहला लेते हैं एक नंबर पे animal tissue. Animal tissue पता ही है आपको, टिश्यू किसको बोलते हैं? बहुत सारे सेल्स, मल्टीसेलुलर जो animal हैं उनमें जो समान कोशिकाएं हैं वो आपस में जुड़कर किसी विशिष्ट कार्य को पूरा करती हैं, टिश्यू कहलाता है। कोई विशेष बात नहीं याद रखने की। स्टडी ऑफ टिश्यू याद रखना, हिस्टोलॉजी। टिश्यू शब्द किसने दिया? बाइकट ने। कैसे बोला था अपन ने कि भाई की बात को काटा तो इशू बन जाता है, तो बाई की बात को काटा तो क्या बन जाता है? इशू बन जाता है। हिस्टोलॉजी मेयर, हिस्टोलॉजी में एक माह, इतिहास में एक माह हुई है, परंतु मॉडर्न हिस्टोलॉजी के अंदर मॉडर्न जब हो गई ना तो दो माह, एम ए, तो यहाँ एक एम माह है, यहाँ दो माह हो गई, ठीक है, मॉडर्न की बात हो गई। animal tissue चार प्रकार के हैं, एपिथेलियल, कनेक्टिव, मस्कुलर और नर्वस टिश्यू। इसको आप ज़्यादा याद नहीं रखो इन दो को, तो कोई खास बात नहीं है क्योंकि आपके ये animal फिजियोलॉजी में भी आ जाते हैं, पर यहाँ ये दो इंपॉर्टेंट है, इनकी एक एक बात पढ़नी है। सबसे पहले देखो एपिथेलियल टिश्यू। एपिथेलियल टिश्यू में पहली बात क्या याद रखोगे कि एपिथेलियल जो शब्द है वो किसने दिया? रयूस ने दिया। कैसे याद करेंगे इसको कि एपिथेलियल टिश्यू है वो और टिश्यू के ऊपर रहता है, और ऊपर कौन लोग रहते हैं? ऊपर रईस लोग रहते हैं, इसलिए रईस ने दिया ये, पहली बात तो ये। अब ऊपर रहता तो इसलिए क्या बोल दिया इसको? कवरिंग टिश्यू। ये दूसरे टिश्यू क्या करता है? कवर करता है, दूसरे जो सेल्स हैं उनको कवर करता है, अन्य टिश्यू के ऊपर ग्रो करता है। तो इसके अंदर खुद के अंदर कोई चीज़ें पाई नहीं जाती, तो अपने न्यूट्रिशन के लिए किस पर डिपेंड रहता है ये? ये कनेक्टिव टिश्यू पर डिपेंड रहता है। ब्लड वेसल्स इसके अंदर क्या होती हैं? एब्सेंट होती हैं, ब्लड वेसल्स इसके अंदर नहीं पाई जाती। बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट कहाँ होती है इसमें? बेसमेंट मेम्ब्रेन कहाँ प्रेजेंट होती है इसके अंदर? एपिथेलियल टिश्यू और कनेक्टिव टिश्यू के बीच के अंदर प्रेजेंट होती है। एपिथेलियल टिश्यू में इंटरसेलुलर स्पेस, मतलब इसकी जो कोशिकाएं हैं उनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेस है वो कोशिकाओं के बीच में बहुत कम होता है। रीजनरेशन इसके अंदर ज़्यादा होता है और इसकी जो सेल्स हैं वो एकदम नियमित रूप से अरेंज होती रहती हैं, सिंगल लेयर के रूप में नियमित रूप से अरेंज होती रहती हैं। ये इसका एपिथेलियल टिश्यू का एक तरीके से रेगुलर एक यूनिक करेक्टर है। तो इतनी बातें आपको विशेष रूप से इसकी याद रखनी है कि क्या याद रखना है कि कवरिंग टिश्यू बोलते हैं इसको, न्यूट्रिशन के लिए कनेक्टिव टिश्यू पर डिपेंड होता है। ब्लड वेसल्स इसके अंदर क्या होती हैं, एब्सेंट होती हैं, तभी न्यूट्रिशन के लिए उस पर डिपेंड रहता है। इसके अंदर बेसमेंट मेम्ब्रेन कहाँ पाई जाती है, एपिथेलियल और कनेक्टिव टिश्यू के बीच में पाई जाती है। इंटरसेलुलर स्पेस एब्सेंट होता है, रीजनरेशन ज्यादा होता है, नियमित स्तर के रूप में व्यवस्थित होती हैं। अब देखो नॉर्मली सेल मेम्ब्रेन या जो सेल सेल आपस में जुड़ी होती हैं तो उसके कुछ जंक्शन होते हैं, कुछ आपके कनेक्शन होते हैं जिससे सेल सेल आपस में जुड़ी रहती हैं। एक होता है टाइट जंक्शन, दृढ़ जंक्शन होता है जिसके अंदर सेल आपस में बिल्कुल कनेक्ट रहती हैं, ये कोलुमनर टिश्यू में होता है। आगे देखेंगे, एक होता है डेस्मोसोम, याद रखना animal सेल और animal सेल के बीच का कनेक्शन। एक होता है प्लाज्मोडेस्मेटा, प्लांट सेल और प्लांट सेल के बीच का कनेक्शन। इंटरसेलुलर ब्रिज मतलब दो सेल के बीच में इस प्रकार से ब्रिज बन जाएगी, कोई चीज आदान प्रदान हो जाती है। ये कहाँ मिलता है ज्यादातर ट्रांजिशनल एपिथेलियल के अंदर। ट्रांजिशनल एपिथेलियल के अंदर इस प्रकार की स्थिति है वो देखने को मिलती है इंटरसेलुलर ब्रिज के रूप में। और उसके बाद में जो आपके हैं ये जो और एग्जाम्पल इसके हो सकते हैं, जैसे इंटेस्टाइन है पर एपिथेलियल टिश्यू प्रेजेंट होता है इंटेस्टाइनल सेल के अंदर, और ट्रेकिया के अंदर है, है ना, एपिडिडाइमस है, इनके अंदर जहाँ पर इनके अंदर सीलिया है, ये सब आपके फ्लैजिला है, ये सब चीज़ें यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं जिससे किसी भी पार्टिकल को मूवमेंट करने में आसानी रहती है। कनेक्टिव टिश्यू में सबसे बढ़िया, सॉरी एपिथेलियल टिश्यू में सबसे बढ़िया क्वेश्चन जो बन सकते हैं वो है इसके एग्जाम्पल। तो एग्जाम्पल पढ़ने से पहले आपको टाइप याद रखना है। देखो कनेक्टिव टिश्यू तीन प्रकार का, पहला simple connective tissue, epithelial tissue. Epithelial tissue तीन प्रकार का, simple epithelial tissue, compound epithelial tissue और स्पेशल एपिथेलियल टिश्यू। तीनों के प्रकार याद रखना, तीन पहली बात, सिंपल, कंपाउंड और स्पेशल। कंपाउंड का दूसरा नाम स्ट्राटिफाइड, स्तरित, स्तर आवरण पाए जाने वाला, ठीक है। अब देखो इनके दो के तीन स्तर और याद रखना। एक नाम होता है, एक नाम होता है स्क्वेमस, एक नाम होता है क्यूबॉइड, एक नाम होता है कोलुमनर। स्क्वेमस सल्की, क्यूबॉइड का मतलब घनाकार, ठीक है, और कोलुमनर का मतलब कोलुम, कॉलम के टाइप का, स्तंभ के आकार का। तो इसको बोल सकते हैं सल्की, इसको बोल सकते हैं घनाकार, इसको बोल सकते हैं स्तंभाकार। तो तीन तो प्रकार इसके और तीन ही प्रकार इसके, ये मतलब और आगे डिवाइड करें तो आगे नाम आएंगे। देखो सिंपल स्क्वेमस, इनके इनके ये लगा दो भाई, simple squamous, simple cuboidal, simple columnar, simple squamous, simple cuboidal और सिंपल कोलुमनर। इसी प्रकार से इसमें जब तीन प्रकार करो तो क्या हो गया, आपके कंपाउंड कॉलमनर, कंपाउंड क्यूबॉइड और कंपाउंड कॉलमनर, तीन नाम हो गए, कंपाउंड स्क्वेमस, कंपाउंड कॉलमनर और कंपाउंड क्यूबॉइडल, ऐसे करके छह टोटल हो गए। तीन नाम याद रखने हैं, दो नाम याद रखने हैं। तो सिंपल के तीन भाग, सिंपल स्क्वेमस, सिंपल क्यूबॉइडल और यही लिख लेते हैं यहां पर तीसरा सिंपल कॉलमनर। इसी प्रकार से आपके कंपाउंड है या स्ट्रेटिफाइड है, स्तरित है, उसके तीन पार्ट, पहला स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस, दूसरा स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइड और तीसरा स्ट्रेटिफाइड कॉलमनर। अब देखो आपको यहां पर छह ट्रिक याद रखनी है। छह में क्या पहली ट्रिक याद रखनी है, अभी प्रेरणा फ्रेंड, एक नंबर बात। दूसरी क्या याद रखनी है, एसएसटी नोट। दूसरी क्या याद रखनी है, एसएसटी नोट याद रखनी है। तीसरा कोलुमनर के लिए क्या है, ये है फिर भी तुम्हें बहुत चाहा, तीसरी ट्रिक है। पहली ट्रिक है अभी प्रेरणा फ्रेंड, दूसरी ट्रिक है एसएसटी नोट, तीसरी ट्रिक है फिर भी तुम्हें बहुत चाहा, क्रम से याद रखना। चौथी ट्रिक है बट प्रज्ञा वेरी क्यूट और वेरी केयरिंग, और पांचवी ट्रिक है मेरे साथ पान कौन खाए, और छठी कॉलमनर की कोई ट्रिक नहीं है, ये भी ट्रिक है अपने आप में, कोई ट्रिक नहीं है। ये छह ट्रिक नंबर से याद रखना जिससे आपको एग्जाम्पल याद हो जाएंगे। सबसे पहला सिंपल स्क्वेमस में अभी प्रेरणा फ्रेंड, पहले तो नंबर से याद रखना, अभी प्रेरणा फ्रेंड है, आपके एसएसटी नोट है, उसके बाद में अभी प्रेरणा फ्रेंड क्यों है कि उसके एसएसटी नहीं था, तो फिर जो तनु है, इस नाटक आता है ना आपके, उस नाटक में था अभी प्रेरणा फ्रेंड है, उसके बाद में जो तनु है उसके एसएसटी नोट, तो फिर, फिर भी तुम्हें बहुत चाहा, ये बात तनु ने बोली, तो फिर जो अभी क्या बोलता है, बट प्रेरणा वेरी क्यूट और वेरी केयरिंग है, और लास्ट के अंदर मेरे साथ पान कौन खाए। पांच ट्रिक आपको याद रखनी है। देखो पहले का मतलब क्या हुआ, अभी प्रेरणा फ्रेंड के अंदर ए का मतलब एल्वियोलाई, बी का मतलब वोमन कैप्सूल, एच का मतलब हेनले लूप, आई का मतलब इंटरनल ब्लड वेसल्स, पी का मतलब पेरिटोनियम और एफ का मतलब फ्रॉग स्किन। अभी प्रेरणा फ्रेंड की, ठीक है। क्यूबॉइड में एस का मतलब सेलिवरी, एस का मतलब स्वीट ग्लैंड, टी का मतलब थायराइड है, एन का मतलब नेफ्रॉन है, ओ का मतलब ओवरी है, टी का मतलब टेस्टिस है। अब इसके अंदर जो आपके दो हैं, इसके अंदर दो चीज़ें आ गई, दो चीज़ें क्या आ गई कि प्रोक्सिम दो ऊपर आ गई, दो जो आपके जो नेफ्रॉन है उसकी दो चीज़ें आ गई, हेलने का लूप और वोमन कैप्सूल। तो बाकी जो चीज़ें हैं ना तीन ही आ गई, प्रोक्सिमल, डिस्टल और कलेक्टिंग डक्ट नेफ्रॉन के अंदर इतनी चीज़ें आ गई। और लास्ट में कोलुमनर, फिर भी तुम्हें बहुत चाहा, तो कोलुमनर के लिए कौन कौन से हैं, फिर भी तुम्हें बहुत चाहा के अंदर आपके फेलोपियन ट्यूब है, फिर एफ का मतलब, बी का मतलब ब्रेन कैविटी, टी का मतलब ट्रेकिया है, और बी का मतलब ब्रोंकाई है, और सी का मतलब सेंट्रल कैनाल है। ये सब चीज़ें पाई जाती हैं इसके अंदर। तो तीनों की हो गई, पहला अभिप्रेरणा फ्रेंड है, दूसरा आपके एसएसटी नोट है, तीसरा फिर भी तुम्हें बहुत चाहा। ये सिंपल प्रकार के हो गए जिसमें सरल सल्की हो गए, सरल क्यूबॉइडल हो गए और सरल कोलुमनर हो गए। ठीक है, इधर आओ। बट फिर बट प्रज्ञा या प्रेरणा वेरी क्यूट क्यूट और वेरी केयरिंग, तो ये हो गया कंपाउंड स्क्वेमस या स्ट्रेटिफाइड स्तरित सल्की। बक्कल कैविटी, बी, बी का मतलब, पी का मतलब फेरिंग्स, वी का मतलब वोकल कॉर्ड है, सी का मतलब कॉर्निया है, ओ का मतलब इसोफेगस है, आर का मतलब रेक्टम है, वी का मतलब वेजाइना है, सी का मतलब सर्विक्स है। आपको याद ही होंगे, मैं फटाफट याद करवा रहा हूँ आपका। उसके बाद मेरे साथ पान कौन कौन खाए, मेरे साथ पान कौन खाए, इसका मतलब यहाँ पर जो है इसमें एम का जो मतलब है वो है मेमोरी ग्लैंड। मेरे साथ एम का मतलब मेमोरी ग्लैंड, मेमोरी ग्लैंड है एम का मतलब है। उसके साथ साथ का पता है, पता ही है आपको, मेरे साथ सेलिवरी ग्लैंड। पान का मतलब आपको पता ही है पेनक्रियाटिक डक्ट, और कौन का मतलब conjunctiva of eye, conjunctiva of eye. इसका मतलब मेरे का मतलब मेमोरी ग्लैंड, साथ का मतलब सेलिवरी ग्लैंड, पान का मतलब पेनक्रियाटिक डक्ट और कोन का मतलब कंजक्टिवा ऑफ आई। ये हो गई इतनी सारी। और urethra, uterus, urethra, uterus and epiglottis, इनका कोई एग्जाम्पल नहीं है, ये कोई ट्रिक नहीं है लास्ट वाले में स्तरित कोलुमनर के अंदर। फिर बता रहा हूं देखो, पहला सिंपल स्क्वेमस अभी Prerna friend, simple cuboidal SST note, simple columnar फिर भी तुम्हें बहुत चाहा, ठीक है। उधर आ जाओ, कंपाउंड या stratified squamous but Prerna very cute और वेरी केयरिंग, ठीक है, ट्रिक हो गई। स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल के अंदर मेरे साथ पान कौन खाए, और स्ट्रेटिफाइड कोलुमनर के अंदर कोई ट्रिक नहीं है, तीन नाम याद रख लेना केवल, यूरिथ्रा, यूटेरस और एपिग्लोटिस। यहां से क्वेश्चन आते हैं सीधे के सीधे, हो गया। अब बात करेंगे तीसरा special epithelial tissue. Special epithelial tissue में एक एक नाम लेंगे अपन नंबर से, पहले अपन थोड़ा सा देख लेते हैं इनको। सिंपल स्क्वेमस जो है, ये वाला सिंपल स्क्वेमस है, चपटी सेल होती हैं, पहला केंद्रक चपटा टाइल की तरह लगती हैं, अनियमित होती हैं। सिंपल स्क्वेमस सेल को पेवमेंट भी कहते हैं, फुटपाथ, फुटपाथ है ना, उस प्रकार से स्थिति होती है। तो टाइल की तरह कौन लगी होती हैं, एक स्तर पे कौन लगी होती हैं, फुटपाथ किसको कहा जाता है, ये पैर पे चलने वाले जो अपन रोड वगैरह टाइल्स वगैरह लगी होती है ना, इस प्रकार से फुटपाथ किसको बोलते हैं, ये है सरल स्तरित को, सॉरी सरल सल्की को, पहला। दूसरा सरल क्यूबॉइडल, इस प्रकार से क्यूब के आकार की होती हैं, क्यूब के आकार का न्यूक्लियस बीच के अंदर प्रेजेंट है, वहां पर तो केंद्रक चपटा था, यहां पर न्यूक्लियस बीच के अंदर प्रेजेंट है। ये जहां ज्यादा मिलेगा जहां पर एब्जॉर्प्शन सीक्रेशन एक्सक्रीशन की, की का, का काम ज्यादा होता है, ठीक है। और आपके सिंपल कोलुमनर न्यूक्लियस कहाँ है, आधार भाग के अंदर नीचे होता है न्यूक्लियस। सभी सेल में सीलिया और वह क्या होता है, माइक्रोविलाई प्रेजेंट होती हैं, जहां एब्जॉर्प्शन सीक्रेशन ज़्यादा होता है वहां पर ये सेल्स पाई जाती हैं। तो यहाँ पर ये केंद्रक इसमें देखो नीचे है, यहाँ पर इसके अंदर बीच में है, इसके अंदर केंद्रक चपटा है। ये टाइल की तरह होती हैं, अनियमित होती हैं, पेमेंट फुटपाथ की तरह लगती हैं। इन दोनों की मात्रा जहां ज़्यादा पाई जाती है जहां पर आपके एब्जॉर्प्शन सीक्रेशन एक्सक्रीशन ज़्यादा होता है। ये सिंपल सिंपल बातें हैं, इनकी कंपेरेटिवली बात हो गई, ठीक है। अब बात करें देखो किसकी, स्ट्रेटिफाइड। स्ट्रेटिफाइड के अंदर, स्तरित के अंदर पहला कौन सा है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस। इसकी बाहरी स्तर पे क्या पाया जाता है, स्क्वेमस पाया जाता है, सरल वाला। भीतरी स्तर पर क्यूबॉइड और कोलुमनर, तो तीन प्रकार की होगी ना ये, तो तभी तो कंपाउंड बोला इसको। खाली स्थान के अंदर क्या है, पॉलीहेड्रल दिखता है। स्क्वेमस में किरेटिन और किरेटिन लेस होते हैं, तो जो किरेटिन लेस वाला पार्ट है ना, इसके अंदर ही है वो ट्रिक। बट फिर बट प्रज्ञा वेरी क्यूट और ओ आर वेरी केयरिंग, ठीक है, ये वाली बात हो गई। उसके बाद क्यूबॉइडल स्ट्रेटिफाइड, बाहर क्यूबॉइडल है, अंदर क्यूबॉइडल और कोलुमनर दोनों है, पॉलीहेड्रल स्पेस है। मेरे साथ पान कौन खाए, ट्रिक है ये आपको पता है। कोलुमनर के अंदर बाहरी स्तंभ, भीतरी मध्य क्यूबॉइडल और पॉलीहेड्रल स्ट्रक्चर होती है, यूरिनरी यूटेरस और आपके एपिग्लोटिस के अंदर ये पाई जाती है। इतनी बातें होगी। उसके बाद देखो जो ये स्पेशल टिश्यू है, स्पेशल का मतलब कोई स्पेसिफिक बात हो गई इनमें। पहला शूडो स्ट्रेटिफाइड, नाम से पता चल रहा है स्ट्रेटिफाइड पर है नहीं, इसलिए शूडो स्ट्रेटिफाइड। इसके लिए एक ट्रिक हो याद रखना, you note, तुम नहीं, यू नहीं। सारा बात होने के बाद उसको तनु को बोल दिया अभी कि तुम नहीं हो भाई। देखो टोटल छह ट्रिक हैं। अभी प्रेरणा फ्रेंड है, एस एस टी नोट है, फिर भी तुम्हें बहुत चाह है बट प्रेरणा वाली, और मेरे साथ पान कौन खाए, एक फिर ट्रिक है नहीं, और एक ये you note. तो पहला तो शूडो स्ट्रेटिफाइड, इसके एग्जाम्पल ही है। यू का मतलब यूरिथ्रा, एन का मतलब नोजल चैम्बर, नेजल चैम्बर, ओ का मतलब इसोफेगस, टी का मतलब ट्रेकिया, फिर ट्रांजिशनल, फिर ग्लैंडुलर, तीन भाग। चौथा है आपके अब ग्लैंडुलर है, उसके प्रकार हो गई अलग अलग सीक्रेशन के बेसिस पर। फिर आपके न्यूरोसेंसरी है, पिगमेंटेड है और आपके रिप्रोडक्टिव एपिथेलियल टिश्यू है। इनके एक एक चीज़ें देखो यहाँ पर। देखो सबसे पहले स्पेशल एपिथेलियल टिश्यू के अंदर पहला pseudo stratified special epithelial tissue, याद रखना प्रश्न आया हुआ है ये। ये टिश्यू स्ट्रेटिफाइड होते हैं लेकिन कोल स्ट्रेटिफाइड लगते हैं, लगते तो स्तरित हैं ये, लेकिन होते कौन से हैं ये? कोल्यूमनर टिश्यू है। कोल्यूमनर कौन सा? सिंपल वाले आए थे, सिंपल वाले बोल दो चाहे स्ट्रेटिफाइड टाइप के लगते हैं लेकिन है कोल्यूमनर सिंपल वाले स्ट्रक्चर के अंदर ये वाली। दूसरे नंबर बात ट्रांजिशनल टिश्यू, स्पेशलाइज्ड टिश्यू है, क्या याद रखना है? ट्रांजिशनल स्ट्रक्चरल एपिथेलियल टिश्यू में बेसमेंट क्या होती है? ये ट्रांजिशनल स्पेशल एपिथेलियल टिश्यू के अंदर बेसमेंट मेम्ब्रेन क्या होती है? एब्सेंट होती है। बेसमेंट मेम्ब्रेन एब्सेंट होती है, एक बात तो याद रखना। ये डायरेक्ट कनेक्टिव टिश्यू से कनेक्ट होते हैं। एक पर्सन यहां से बहुत बढ़िया पाया जाता है, इनमें प्रसारणशीलता गुण पाया जाता है, फ्लेक्सिबिलिटी पाई जाती है तथा ये तनाव सहन कर सकते हैं। अब तनाव सहन कर सकते हैं तो कहाँ पाए जाए? ज़्यादातर यूरिनरी ब्लेडर के अंदर, क्योंकि वहाँ पर मूत्र वगैरह आता है, यूरिन वगैरह आता है तो तनाव होता है वहाँ पर। इसका मतलब इसकी पांच छह लेयर होती हैं और यूरिनरी ब्लेडर में पाए जाते हैं, तनाव सहन कर सकते हैं, बेसमेंट मेम्ब्रेन में एब्सेंट होती है, ट्रांजिशनल स्पेशलाइज्ड एपिथेलियल टिश्यू हो गए, ये इसकी खास बात हो गई। और सूडो स्ट्रेटिफाइड लगता तो है वो स्ट्रेटिफाइड, लेकिन वास्तव में कोलुमनर होते हैं वो। फिर ग्लैंडुलर स्त्रावी के आधार पर एक देखो basis of secretion unit, unicellular और मल्टीसेलुलर। तो यूनिसेलुलर के अंदर गोबलेट सेल होती हैं, याद रख लेना ही। मल्टीसेलुलर के अंदर एक तो simple tubular, compound tubular, alveolar, compound alveolar और क्लोइड कोइल्ड, जिसमें एल्वियोलर और आपके ट्यूबुलर दोनों हो। इसके एग्जाम्पल हैं स्वीट ग्लैंड है, इसके एग्जाम्पल है बर्नर ग्लैंड है। इसमें ये सिंपल ट्यूबुलर हो गया, ये कंपाउंड ट्यूबुलर हो गया, ये एल्वियोलर हो गया सिंपल, ये कंपाउंड एल्वियोलर हो गया। ठीक है, ये एग्जाम्पल दे रखे हैं इनके, इनके आपको देखना एग्जाम्पल। और कोइल्ड के अंदर दोनों प्रकार की पाई जाती है, मेमरी ग्लैंड है, पेनक्रियाज है, आपके ये वाले आ गई बार्थोलिन ग्लैंड और काउपर ग्लैंड है। सीक्रेशन मेथड के आधार पर मीरोक्राइन, एपिक्राइन, एपोक्राइन और होलोक्राइन। मीरोक्राइन और एपोक्राइन का मतलब जब ये कुछ अपना स्त्राव करती है तो स्त्राव के साथ सेल कुछ नहीं टूटती, उसको बोलते हैं मीरोक्राइन, एपिक्राइन। एपोक्राइन के अंदर कुछ भाग टूट जाता है, कब? जब सीक्रेशन होता है, जब मेमरी ग्लैंड में कुछ सीक्रेशन होता है तो कुछ भाग सेल की टूट जाती हैं। और होलोक्राइन के अंदर पूरी की पूरी सेल ही टूट जाती है। ऑयल ग्लैंड है, थाइमस ग्लैंड है, पीनियल ग्लैंड है, इसके अंदर इस प्रकार की, तो इसमें पूरी सेल टूट जाती है, इसमें कुछ भाग टूट जाता है, इसके अंदर आपके कोई प्रभाव नहीं होता है। इस प्रकार से आपको ये याद रखना है, ठीक है।
इतनी बातें हो गई। इस प्रकार से अपन ने क्या लिया, इसको लिया एपिथेलियल टिश्यू को। एपिथेलियल टिश्यू के बाद में दो नंबर पर आता है अपना कनेक्टिव टिश्यू। दो नंबर पर लेते हैं अपन कनेक्टिव टिश्यू को। ये देखें, कनेक्टिव टिश्यू सपोर्टिव टिश्यू भी बोलते हैं, प्रोटेक्टिव टिश्यू बोलते हैं। तीस परसेंट प्रेजेंट है ये। ओरिजिन याद रखना मिजोडर्मल है, हार्टविग ने इसको खोजा था। तीन मुख्य घटक होते हैं कनेक्टिव टिश्यू में, एक होता है मैट्रिक्स, सेल और फाइबर। तो कनेक्टिव टिश्यू जैसे बना होगा ना, उसके अंदर या तो मैट्रिक्स होगा या उसके सेल्स होंगे या फाइबर्स होगा। कुछ मात्रा किसी की ज़्यादा कम हो सकते हैं, पर ये होंगे तीन ही चीज़ें, ठीक है। ट्रिक याद रखना, सबको फंसना बीच में है ना, तो कोई चीज़ बीच में है तो कनेक्टिव जोड़ रहा है, कनेक्शन कर रहा है, तो इसका मतलब सबको फंसना पड़ेगा इसमें। तो सबका मतलब एस का मतलब सिंपल कनेक्टिव टिश्यू है, सी का मतलब कंडेंस कनेक्टिव टिश्यू है, और एफ का मतलब यहाँ पर एस का मतलब, एस का मतलब क्या है यहाँ पर स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू है। अब स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू दो प्रकार का हो गया, एक तो फ्लूइड और एक स्केलेटल। ये फ्लूइड और स्केलेटल, तो चार बातें होगी ना, एक तो simple connective tissue, condense connective tissue, fluid connective tissue और स्केलेटन कनेक्टिव टिश्यू। ये चार बातें महत्वपूर्ण हो गई इसके अंदर। अब देखो सिंपल कनेक्टिव टिश्यू, सिंपल जो है इसके अंदर मैट्रिक्स ज्यादा फाइबर कम, कनेक्टिव टिश्यू कंपाउंड है इसके अंदर फाइबर ज्यादा मैट्रिक्स कम। दो बातें याद रखना पहले तुम। तो देखो सिंपल कनेक्टिव टिश्यू चार प्रकार का, एरियोलर, एडिपोज, पिगमेंटेड और रेटिकुलर। इधर आओगे आप कनेक्टिव कंडेंस वाले के अंदर तो व्हाइट फाइबर होंगे और येलो फाइबर। ये दो जगह याद रखना। टेंडन का मतलब क्या होता है, मसल और बोन का कनेक्शन, और लिगामेंट का मतलब क्या होता है, बोन और बोन का कनेक्शन, लिगा, ठीक है। फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू में क्या आएगा, ब्लड और लिम्फ आएगा, और स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू में कौन आएगा, कार्टिलेजेस और बोन्स आएंगी, कार्टिलेजेस और बोन्स आएंगी। सबसे पहला देखो simple connective tissue. Simple connective tissue में प्रकार देखे थे अभी, सिंपल कनेक्टिव टिश्यू के अंदर आपने चार प्रकार देखे थे, एरियोलर, एडिपोज, पिगमेंटेड और रेटिकुलर। तो यहाँ पर बात करेंगे किसकी, बात करेंगे अपन एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू की। सबसे पहले वाला एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू, चार हो गए ना, तो चार के अंदर सबसे पहला पहला जो है आपके एरियोलर अंतराली, हिंदी में याद करो इसको, तो यह है अंतराली, अंतराली कनेक्टिव टिश्यू। मैट्रिक्स क्या है, प्रेजेंट है, जेली लाइक स्ट्रक्चर है, स्पेस इसके अंदर एरियोलर, नाम पता चला अंतराल, अंतराल इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, प्रेजेंट है यहाँ पर अंतराल। इसके अंदर सेल्स कौन सी प्रेजेंट होती हैं, देखो इसके अंदर सेल्स होती हैं फाइब्रोब्लास्ट सेल्स, ठीक है, फाइब्रोब्लास्ट सेल्स होती हैं और सेल प्रोटीन का सीक्रेशन करती हैं, इलास्टिन व कोलेजन। मैक्रोफेजेस अमीबे टाइप सेल्स होती हैं और मास्ट सेल्स होती हैं। सेल्स कौन कौन सी? फाइब्रोब्लास्ट सेल्स होती है इसके अंदर, मैक्रोफेजेस सेल्स होती हैं और मास्ट सेल्स होती हैं। मास्ट सेल्स से क्वेश्चन पूछा जाता है। हिपेरिन है, हिस्टामिन है और सेरोटोनिन है। ये क्या है तीनों, याद रखना नाम, ये तीनों है आपके मास्ट सेल के एग्जाम्पल, सिंपल कनेक्टिव टिश्यू के एरियोलर भाग में। ठीक है, आगे चलो। इसके बाद में इसमें प्लाज्मा सेल्स होंगी, एंटीबॉडी का सिक्रेशन करेंगी, लिम्फोसाइट्स होंगी, एंटीबॉडी सिंथेसिस एंड कंडक्शन। तो ये कितनी हो गई? पांच प्रकार की इसके अंदर सेल्स हो गई। पांच प्रकार की सेल्स कौन कौन सी हुई भाई? एक तो फाइब्रोब्लास्ट सेल हुई, एक मैक्रोफेजेस हुई, एक मास्ट सेल हुई, एक प्लाज्मा सेल हुई, एक लिम्फोसाइट हुई। अब इसके अंदर आया बाई बात फाइबर की, तो फाइबर दो प्रकार के होते हैं इसमें, व्हाइट और येलो फाइबर। व्हाइट का मतलब यहाँ पर कोलेजन है इसके अंदर, येलो का मतलब उसमें इलास्टिन है। ये बात किसकी होगी? एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू, अंतराली संयोजी ऊतक की। ये सिंपल कनेक्टिव टिश्यू में पहला पॉइंट पढ़ रहे हैं अपन, एरियोलर अंतराली ऊतक। अंतराली ऊतक मतलब सभी अंग हैं उनके बीच बीच में ये प्रेजेंट होता है, चारों ओर उपस्थित होता है, सभी अंगों के चारों ओर उपस्थित होता है। अगला देखो adipose connective tissue. Adipose connective tissue नाम से पता चला स्किन के नीचे फैट बॉडी के रूप में होता है ये। सेल्स कौन सी है इसमें? Fibroblast, storage of oil, fibroblast cell होते हैं, ऑयल का स्टोरेज करती हैं। ये टिश्यू बॉडी का फूड स्टोरेज है, वेल बबलर और केमल के हेम्प के अंदर इस प्रकार से ये मिलता है इजीली, यहाँ पर ये आसानी से पाया जाता है। तीसरा देखो पिगमेंटेड सिंपल कनेक्टिव टिश्यू। इसके मैट्रिक्स में बात क्या याद रखनी है, इसके मैट्रिक्स में आपके क्रोमेटोफोर है, लिम्फोसाइट सेल है और येलो फाइबर सेल्स प्रेजेंट होती हैं। पहला रहा एरियोलर, दूसरा एडिपोज, तीसरा क्या है? तीसरा आपके रेटिकुलर सिंपल कनेक्टिव टिश्यू। इसके मैट्रिक्स में क्या है? लिम्फ प्रेजेंट है, जालिका के रूप में पाए जाते हैं, ब्लड वेसल्स का निर्माण होता है, लिम्फ ग्लैंड है, बोन मेरो स्प्लीन है, ये सब इसके अंदर पाई जाती हैं। ये सारी बातें किसकी आई? ये आपके सिंपल कनेक्टिव टिश्यू की। तो सिंपल कनेक्टिव टिश्यू की चार बातें हो गई। चार बातें कौन कौन सी, कौन कौन से ऊतक बड़े सिंपल में आपने? अंतराली ऊतक है, वसीय ऊतक है, वर्णक ऊतक है और आपके जालिका में ऊतक है। दोबारा बोलूं तो आपके एरियोलर टिश्यू है, आपके एडिपोज टिश्यू है, आपके पिगमेंटेड टिश्यू है और आपके रेटिकुलेट टिश्यू है। ये चार किसके प्रकार है? सरल संयोजी ऊतक के। सरल के बाद में और डेंस कनेक्टिव टिश्यू, सघन सघन संयोजी ऊतक। यहाँ फाइबर की मात्रा क्या है? ज़्यादा। पहले वाले में फाइबर की मात्रा कम थी, यहाँ फाइबर की मात्रा ज़्यादा है, मैट्रिक्स की मात्रा कम है। फाइबर दो प्रकार का, व्हाइट और येलो। व्हाइट से क्या कोलेजन प्रोटीन से बनते हैं और येलो इलास्टिन प्रोटीन से प्राप्त होता है। तीसरा देखो fluid connective tissue, matrix plasma के रूप में, तरल संयोजी ऊतक प्लाज्मा के रूप में है, फाइबर प्रेजेंट है, फाइबर प्रेजेंट है यहाँ पर, ब्लड व प्लाज्मा में होते हैं। तो प्लाज्मा और कार्पसल्स की बात आ गई यहाँ पर, आरबीसी डब्ल्यूबीसी इनकी सब की बात आ गई, तो पूरे ब्लड से संबंधित बात आ गई फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। तो ब्लड और प्लाज्मा की सारी बात यहाँ पर कंप्लीट रूप से आ जाती है। इसके अंदर आपके ब्लड से संबंधित यहाँ पर सारी बातें यहाँ पर क्लियर हो जाती हैं। उसके बाद देखो ये ब्लड की सारी बातें हैं, प्लेटलेट्स वगैरह हैं, ये आपके नोट्स में उपलब्ध है, लिम्फ के बारे में सारी बातें ये ब्लड में और आ जाएंगी जब अपन animal फिजियोलॉजी पढ़ेंगे, यहाँ पर इसको ज़्यादा नहीं लेते हैं। चौथा skeletal connective tissue, supportive connective tissue, इसके अंदर क्या आती हैं? बोन्स एंड कार्टिलेज। याद रखना यहाँ पर बोन्स में मैट्रिक्स में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? ओसिन प्रोटीन पाया जाता है, और इसके प्रोटीन में कैल्शियम तथा मैग्नीशियम पाया जाता है। मैट्रिक्स के अंदर कुछ रिंग पाई जाती हैं जिनको क्या बोलते हैं? लेक्यूनी बोलते हैं, और इन्हें क्या कहा जाता है? ओस्टियोसाइट कहा जाता है। ये ओस्टियोब्लास्ट सेल्स हैं, इससे ओसिन प्रोटीन रिलीज होता है। और मैमल्स के जो एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर पाई जाती है इसको बोलते हैं हेवर्सियन नलिका। केवल और केवल मैमल्स में पाई जाती हैं। हेवर्सियन नलिका और लेमिनी मिलकर क्या बनाती हैं? हेवर्सियन सिस्टम का निर्माण करती हैं। कार्टिलेजेस के अंदर कॉन्ड्रिन प्रोटीन पाया जाता है, बोन में ओसिन प्रोटीन और कार्टिलेजेस में कॉन्ड्रिन प्रोटीन। ये दो बात आपको विशेष रूप से याद रखनी है। उसके बाद में मैट्रिक्स के अंदर लेक्यूनी कॉन्ड्रोसाइट सेल्स हैं जो, जो क्या रिलीज करती हैं? कॉन्ड्रिन प्रोटीन रिलीज करती हैं। मैट्रिक्स के बेसिस पर कार्टिलेज चार प्रकार के होते हैं। हाईलाइन सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है, इलास्टिन है, प्रत्यास्था गुण पाया जाता है, फाइब्रस मजबूत होती है, और कैल्सिफाइड के अंदर नाम से पता चल रहा है कैल्शियम यहाँ पर पाया जाता है खूब ज़्यादा मात्रा में। ये दो मुख्य कनेक्टिव टिश्यू और आपके एपिथेलियल टिश्यू हैं। उसके बाद जो मस्कुलर टिश्यू है उसको आप यहाँ पर एक बार देख ही लोगे। मसल्स हैं वो तीन प्रकार की हैं, स्ट्रेटिफाइड मसल्स, स्ट्रेटेड जिसको बोलते हैं, नॉन स्ट्रेटेड और स्मूथ मसल्स है। इनको क्या बोलते हैं? वॉलंटरी, क्योंकि अपनी इच्छा पर डिपेंड करती हैं। ये इनवॉलंटरी होती हैं और ये भी इनवॉलंटरी होती हैं। इनको स्केलेटल मसल्स भी बोलते हैं। ये जो आपके इंटरनल ऑर्गन में पाई जाती हैं और ये हार्ट के अंदर पाई जाती हैं। मसल्स वगैरह को और ज़्यादा डिटेल में अपन यहाँ नहीं देखेंगे, इस, इसमें मतलब टिश्यू में अपन दो टिश्यू को बढ़िया देखेंगे यहाँ पर, क्योंकि मसल टिश्यू और नर्वस टिश्यू आपके इजीली कहाँ पर प्रेजेंट है, ये आपके नर्वस सिस्टम और मसल्स दोनों के दोनों आपके प्लांट animal फिजियोलॉजी के अंदर प्रेजेंट है। एक बार मैं आपको बुक से दिखा देता हूँ इन टिश्यू को, ईजिली आपको आरबीएससी वाली बुक में ईजिली समझ में आ जाएगा। देखो और थोड़ा क्लियर हो जाए आपके।
टिश्यू का दे रखा है, टिश्यू के टाइप दे रखे हैं, डेस्मोसोम वगैरह सब अपन ने देख लिया था। ये सब डायग्राम वगैरह देख लेना चाहे तो आप इस प्रकार से, ये तीनों प्रकार के, ये पहला है वो आपके टाइट जंक्शन का है, ये आपके दो नंबर का है डेस्मोसोम का है, और ये आपके है जो इंटर ब्रिज वाला, तीन डायग्राम हो गए। ये कुछ सीलिया वगैरह एपिथेलियल के अंदर लगे होते हैं तो उसके डायग्राम है। ये चार्ट है एक, अपन ने देखा था सिंपल तीन प्रकार के सल्की घनाकार स्तंभाकार, इसी प्रकार से स्तरित तीन प्रकार के सल्की घनाकार स्तंभाकार। उसके बाद स्पेशलाइज्ड हैं, स्पेशलाइज्ड के अंदर पता है आपको, एक को बोला था अपने स्यूडो स्ट्रेटिफाइड, जो लगते स्ट्रेटिफाइड है लेकिन होते हैं वो क्या स्ट्रेटिफाइड, लेकिन होते क्या हैं कोलुमनर होते हैं। ट्रांजिशनल में अपन ने देखा था कि तनाव सहन करने वाले जिसके अंदर कैपेसिटी होती है वो वहाँ पर पाए जाते हैं ट्रांजिशनल, तो यूरिनरी ब्लेडर वगैरह के अंदर इनकी मात्रा ज़्यादा होती है। ग्लैंडुलर के अंदर एक कोशिकीय अपन ने देखा था गोबलेट वाला है। मल्टीसेलुलर के अंदर या तो कुपी के प्रकार का होगा जिसको एल्वियोलर बोलेंगे, या नलिका प्रकार का होगा, या ये सिंपल कंपाउंड, सिंपल कंपाउंड और बाद में संयुक्त हो गया। स्रावी के आधार पर बहिस्रावी और आपके एंडोक्राइन ग्लैंड है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है। इस प्रकार से क्या इसका ये, ये क्लासिफिकेशन था। उसके बाद एक एक को चलते हैं तो सबसे पहले वाला देखो, ये सिंपल स्क्वेमस जो है वो टाइल्स की बाती है, चपटी है, इसका केंद्रक है, चपटा प्रेजेंट है, और ये कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, पेमेंट एपिथेलियल बोलते हैं इसको, पेमेंट कुटिम, या इसको ये वाला बोला था अपन ने, पेमेंट एपिथेलियल टिश्यू बोल दिया। अब इसके एग्जाम्पल अपन ने देख लिए थे कि सारे के सारे एग्जाम्पल हैं। ट्रिक कौन सी थी यहाँ पर पहले वाले के लिए, अभी प्रेरणा फ्रेंड, अभी प्रेरणा फ्रेंड यहाँ पर थी। उसके बाद में सरल घनाकार, सरल घनाकार के अंदर इस प्रकार से कोशिकाएं होती है, बीच में केंद्रक पाया जाता है, एब्जॉर्प्शन उत्सर्जन स्त्रवण वाले स्थान पर ज़्यादा होती हैं ये। इसके अंदर ट्रिक क्या थी अपनी, एस एस टी नोट याद है आपको। तीसरा नंबर सिंपल स्तंभाकार, सिंपल स्तंभाकार के अंदर नीचे वाले, नीचे की साइड में पाया जाता है क्या, केंद्रक होता है, उत्सर्जन अवशोषण व स्त्रवण वाले स्थान पर क्या होती हैं ये ज़्यादा होती हैं। और इसकी ट्रिक जो थी वो आपका क्या थी, फिर भी तुम्हें बहुत चाहा, इस प्रकार से थी। उसके बाद में स्तरित वाले के अंदर पहला स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस हो गया है ना, पहले वाला एक नंबर का। इसकी ट्रिक क्या थी, इसकी थी बट प्रज्ञा वेरी क्यूट और वेरी केयरिंग, ये था इसकी ट्रिक, याद रखना। देखो ये सारे ये दे रखे हैं यहाँ पर। उसके बाद में स्तरित घनाकार क्यूबोइडल, इसके अंदर ट्रिक क्या थी अपनी, इसके अंदर ट्रिक थी आपके जो, जो था मेरे साथ पान कौन खाए, तो मेमोरी ग्लैंड है, पेनक्रियाटिक डक्ट है, आपके कंजक्टिव ऑफ आई है, इसकी कोई ट्रिक नहीं थी लास्ट वाले की। ये ट्रिक थी कि इसकी कोई ट्रिक नहीं थी। इसके अंदर तीन चीज़ें याद रखनी है आपको, क्या है कि ये जो आपके मूत्र का भीतरी स्तर है, गर्भाशय का आंतरिक स्तर है और एपिग्लोटिस है, ये तीन पाई जाती हैं। उसके बाद स्ट्रेटिफाइड के अंदर याद रखना स्तंभी उपकला जो है ना, कोलुमनर एपिथेलियल टिश्यू का ही रूपांतरण है, लगता है ये स्तरित है, स्तरित वाला भाग ये नहीं है, है तो यही। इसके बाद में अंतर्वर्ती ट्रांजिशनल वाला, ट्रांजिशनल वाले के अंदर आपको पता ही है प्रसारणशीलता का गुण पाया जाता है, प्रसार हो सकती हैं, सेल्स इस प्रकार से पाई जाती हैं। ग्रंथिल वाले के अंदर ये एक एक दे रखे हैं, सरल नलिकाकार, संयुक्त नलिकाकार, सरल कुपिकाकार, संयुक्त कुपिकाकार है और संयुक्त सरल कुपिकाकार नलिकाकार, दोनों प्रकार हैं इसके। उसके बाद में ये इसके अंदर एग्जाम्पल दे रखे हैं, सारे अपने कर लिए हैं एक एक करके। संयोजी ऊतक है, हार्टविग ने बताया था यहाँ पर तीन घटक होते हैं, मैट्रिक्स है, सेल्स है और यहाँ पर फाइबर पाए जाते हैं। ये बात आपकी हो गई थी। इसके पास देखो ये प्रकार के पे पूरा बता दूं, यहाँ पर सरल था, सिंपल, सघन, तरल और स्केलेटन, है ना, सिंपल, कंडेंस और आपके जो लिक्विड था और ये कंकालीय स्केलेटन, ये इसके प्रकार हो गए। इसके चार प्रकार थे, अंतराली, एरियोलर, एडिपोज, पिगमेंटेड और रेटिकुलेट। इसमें आपके दो प्रकार के, वाइट और येलो। यहाँ पर ब्लड और लिम्फ है, यहाँ पर आपकी उपास्थि और अस्थि है। स्केलेटन के अंदर उपास्थि अस्थि, यहाँ पर ब्लड और लिम्फ। तरल के अंदर कंकाल में ये वाली आ गई, इसमें ब्लड और लिम्फ हो गया, इसमें सरल के अंदर, सघन के अंदर ये आपके ये आ जाएंगे श्वेत और पित्त तंतुमय ऊतक, और यहाँ पर सरल के ये प्रकार थे। इन सब के अपन एक एक करके प्रकार से पूरा का पूरा डिटेल इस प्रकार से देख रखा है। ये RBSE की बुक है, आप चाहो तो इसको एक बार देख लेना। एनसीईआरटी की बुक जो है उसमें देखा जाए तो उसमें तो और ही सरल दे रखा है, ज़्यादा कुछ लपड़ा ही नहीं है। ये animal tissue दे रखे हैं, चैप्टर नंबर सात है, एक बार इसको रीडिंग मार लेना। animal tissue की परिभाषा दे रखी है। सबसे पहले यहाँ पर किसको बता रखा है, सबसे पहले बता रखा है यहाँ पर सरल ऊतक को। सरल ऊतक के साथ साथ में ये डायग्राम दे रखे हैं, सल्की है, घनाकार है, ये सब देख लेना आप। सात नंबर चैप्टर है, कोई ज़्यादा डिटेल नहीं है इसमें क्योंकि समय लगेगा फालतू में, आपकी बुक से उसको देख सकते हैं। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाते हैं फिर अपलोड नहीं होते हैं। इस वीडियो में अपन इतना ही लेंगे animal tissue. अगले वाले वीडियो के अंदर अपन प्लांट टिश्यू और प्लांट टिश्यू के साथ में आपके पुष्पक्रम है, पुष्प है और फल, ये तीन चीज़ों को ले लेंगे। धन्यवाद।